नमस्कार दोस्तों, ये रिश्ता क्या कहलाता है कि आज के एपिसोड की शुरुआत होती है। अभिनव ने अक्षरा से कहा कि वह समझे कि अबीर को घर के जाने की ज़रूरत है। जी हाँ दोस्तों, आज के एपिसोड की शुरुआत होती है अभिनव से। अभिनव ने अक्षरा को कहा कि वह यह समझें कि अबीर को घर जाने की ज़रूरत है। अक्षरा का कहना है कि उन्हें अभिमन्यु की अनुमति लेने की ज़रूरत है। अभिमन्यु ने अभिनव और अक्षरा की बातें सुन ली। अभिनव अभिमन्यु से कहते हैं कि एक डॉक्टर होने के नाते वह समझेंगे कि एक मरीज की खुशी सबसे ज़्यादा मायने रखती है। अभिमन्यु कहते हैं कि कुछ निर्णय केवल माता पिता ही ले सकते हैं। वह कहते हैं कि केवल वे ही तय कर सकते हैं कि अभीर के लिए क्या अच्छा है और क्या बुरा। बिरला आरोही के जन्मदिन की तैयारी करते हैं। रूही उत्तेजित हो जाती है। गोयनका ने आरोही को उसके जन्मदिन पर बुलाया। अक्षरा और अभिनव आरोही को भी विश करते हैं। आरोही अभिभूत हो जाती है। मंजरी परेशान हो जाती है। आरोही अपना जन्मदिन बिरला और गोयनकास के साथ मनाती है। अक्षरा आरोही से कहती है कि अभीर सो गया, नहीं तो वह उसे भी विश करता। आरोही अक्षरा से पूछती है कि क्या वह पागल है। वह कहते हैं कि अभी वे केवल यही चाहते हैं कि अभीर जल्द ठीक हो जाए। आरोही कहती है कि जब अभीर जल्द ठीक हो जाएगा तो वह एक पार्टी देगी। मनीष आरोही से पूछता है और इलाज करता है। आरोही जल्द ही कहती है। वह रूही और बाकी लोगों को केक खिलाती है। आरोही से उपहार मिलता है। उसने अनुमान लगाया कि अक्षरा ने उपहार भेजा होगा। अक्षरा आरोही को बताती है कि उपहार गोयनकास से है। शेफाली आरोही से उपहार खोलने के लिए कहती हैं। आरोही को अक्षरा का दिया हुआ तोहफा पसंद आया। अक्षरा आरोही से कहती है कि वह जानती है कि उसे हेयर एक्सेसरीज पसंद है। दोनों बचपन को याद करते हैं। आरोही कहती है कि छोटे बालों के कारण वह एक्सेसरीज का इस्तेमाल नहीं कर पाती है। स्वर्णा अक्षरा और आरोही को भावुक नहीं होने के लिए कहती हैं। मनीष आरोही से पूछता है कि उसे क्या चाहिए। आरोही कुछ नहीं कहती है, बस उनका आशीर्वाद चाहिए। गोयनकास आरोही को बिरला के साथ जन्मदिन मनाने के लिए कहता है। अभिमन्यु अपने मोबाइल में व्यस्त हो जाता है। आरोही अभिमन्यु को केक खिलाने की कोशिश करती है। रूही केक लेती है। अक्षरा अभिनव अभीर को घर लाने का फैसला करते हैं। सुरेखा मनीष से कहती हैं कि वह अक्षरा अभिनव को पहली बार लड़ते हुए देख रही हैं। मनीष सुरेखा से कहता है कि उसने कभी माता पिता को बच्चों के लिए बहस करते हुए नहीं देखा। रूही आरोही का जन्मदिन मनाने के लिए उत्साहित हो जाती है। मंजरी शेफाली से अभिमन्यु और आरोही को जन्मदिन की तारीख पर भेजने का फैसला करती है। अभिमन्यु ने जाने का फैसला किया। आरोही खुश हो जाती है। अक्षरा अभिनव अभीर को खाना खिलाने की कोशिश करते हैं। अभीर अक्षरा अभिनव को इग्नोर करता है।
जब आरोही डेट के लिए तैयार हो रही होती है तो शेफाली निष्ठा उसे चिढ़ाती है। मंजरी अभिमन्यु की प्रतीक्षा करती है। आरोही मंजरी को आराम करने के लिए कहती है। अभिनव और अक्षरा अभीर को उसके दिल की बीमारी के बारे में बताते हैं। अभीर पूछता है कि क्या वह फुटबॉल नहीं खेल पाएगा। अभिनव और अक्षरा ने अभीर को शांत कराया। मंजरी और आरोही को पता चलता है कि अभिमन्यु अभीर के मामले में व्यस्त है। कल के एपिसोड में आपको यह दिखाया जाएगा आने वाले एपिसोड में कि डॉक्टर अभीर के जन्म के मामले के बारे में बताते हैं। अभिमन्यु को अक्षरा और अभीर पर शक है। धन्यवाद। हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना ना भूलें। हम आपको ऐसे ही नए अपडेट देते रहेंगे। धन्यवाद।